Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे कमेंट करके एक क्वेश्चन पूछा है कि सर, क्या मैं यूट्यूब से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करके उसे अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकता हूं? और उसने साथ में मुझे ये भी कहा कि सर, मैंने ऐसे एक दो वीडियो को डाउनलोड करके अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड भी किया था और उस पर ना तो मुझे कोई कॉपीराइट स्ट्राइक मिली, ना ही कोई copyright claim आया, तो क्या मेरा चैनल मोनेटाइज भी हो सकता है? सर, इसके ऊपर ज़रूर मुझे वीडियो बना दीजिए। तो आप सबके मन में भी इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर उठते होंगे, आपको भी ये कन्फ्यूज़न ज़रूर होगा कि क्या मैं दूसरे की वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकता हूँ डाउनलोड करके, और क्या उससे मेरा चैनल मोनेटाइज हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके ये सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि क्या आप दूसरों की वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल में यूज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और उससे आपका चैनल मोनेटाइज होगा या नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर विजिट की है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप YouTube से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करते हो और उसे अपनी YouTube वीडियो के अंदर यूज़ करते हो, चाहे वो किसी बड़े यूट्यूबर की हो या छोटे यूट्यूबर की हो, और मान लीजिए आपको copyright claim भी नहीं आता उस वीडियो पे और कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आता, तो आप उसे यूज़ तो कर सकते हो, लेकिन जब आप अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजोगे तो वहाँ पर आपका जो मोनेटाइजेशन है वो ऑन नहीं होगा। रीयूज्ड कंटेंट उसे यूट्यूब काउंट करेगा, मतलब वो रीयूज्ड कंटेंट की वजह से आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं करेगा। अब आपके मन में ये क्वेश्चन उठ रहा होगा कि इसका सॉल्यूशन क्या है, मैं कैसे किसी दूसरे की वीडियो को अपनी वीडियो में यूज़ करूं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप किसी और की वीडियो को अपनी वीडियो के अंदर अपने चैनल पे यूज़ करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स, यूट्यूब का एल्गोरिदम ये कहता है कि आप अगर किसी और का कंटेंट को यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें आप अपनी वैल्यू को ज़रूर ऐड करें। जैसे मान लीजिए आप किसी की वीडियो को डाउनलोड करते हैं तो सबसे पहले तो उसका जो ऑडियो है वो आप म्यूट कर दें और वहाँ पे आप अपना वॉइस ओवर्स दे सकते हैं। इसके साथ साथ आप अगर चाहें तो उसमें कुछ एडिट कर सकते हैं, उसमें कुछ क्लिप्स ऐड कर सकते हैं और भी उसमें कुछ अपनी वैल्यू ऐड करें जिससे यूट्यूब को ये लगे कि ये रीयूज्ड कंटेंट नहीं है, उसमें आपने अपनी कुछ वैल्यू ऐड करी है, तो वो आपके जो कंटेंट है उसको मोनेटाइज कर देगा। उसको मोनेटाइजेशन करने में फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो छोटी सी थी पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.